Hello guys welcome back to K2K Motovlogs. तो भाई फाइनली हीरो की अपकमिंग करिज्मा ZMR reveal हो गई है। हीरो ने कल अपने एक ऑफिशियल इवेंट में एक्सपल्स 204V के न्यू मॉडल को लॉन्च किया है और उसी इवेंट के टाइम पे हीरो ने अपनी अपकमिंग करिज्मा ZMR को भी रिवील किया था। सो वहां से ये कुछ पिक्चर्स इसकी लीक हो गई हैं। सो अपकमिंग करिज्मा ZMR बिल्कुल एग्जैक्टली सेम ऐसी होने वाली है जो आप पिक्चर्स में देख रहे हो। और बाइक दिखने में यार काफी अच्छी लग रही है साइड प्रोफाइल से। बाइक की बस साइड प्रोफाइल की पिक्चर्स ही लीक हुई है। फ्रंट से बाइक कैसी होगी और बाइक की रियर प्रोफाइल देखने में कैसी होगी ये अभी तक रिवील नहीं हुआ है, लेकिन साइड प्रोफाइल देखने में इसकी काफी अच्छी लग रही है। और काफी टाइम पहले रिवील हो ही चुका था कि इस बाइक में 210 सीसी का लिक्विड कूल्ड 6 स्पीड ट्रांसमिशन वाला इंजन आएगा। सो टेक्नोलॉजिकली एडवांस इंजन आने वाला है बाइक में, जिसकी वजह से इसकी परफॉर्मेंस काफी अच्छी होने वाली है। 25 PS के आसपास की इसकी पावर होगी और 20 या फिर 22 एनएम के आसपास का इसका टॉर्क होगा। Liquid cooled engine six speed transmission की वजह से परफॉर्मेंस बाइक की अच्छी होने वाली है। लेकिन अगर हीरो इस बाइक में एक्सट्रीम 200S वाला ही इंजन ऑफर कर देती है तो फिर बाइक की परफॉर्मेंस उतनी अच्छी नहीं रहेगी। सो अगर हीरो को इंडियन डीलर मार्केट में बजाज की पल्सर आर एस 200, यामाहा की R one five V four, R one five M, Suzuki की जिक्सर एस एफ टू फिफ्टी, इन बाइक्स के साथ कम्पीट करना है तो फिर इस बाइक में वो 210 सीसी का इंजन प्रोवाइड करना पड़ेगा जिसमें 6 स्पीड गियर बॉक्स है और लिक्विड कूलिंग टेक्नोलॉजी है। सो मोस्ट प्रोबेबली इस बाइक में वही सेम इंजन आएगा, लेकिन बाइक में प्रीमियम फीचर्स नहीं है, जैसे कि अपसाइड डाउन फ्रंट फोक्स इसके अंदर नहीं है। बाइक में टेलीस्कोपिक टाइप के फ्रंट फोक्स हैं, रियर में pre load adjustable monoshock suspension है और बाइक में स्प्लिट टाइप की सीट्स हैं। राइडिंग पोस्चर बहुत ज़्यादा एग्रेसिव नहीं होगा और बाइक की पिलियन सीट देखने में काफ़ी डिसेंट लग रही है। आर वन फाइव वी फोर से तो इसकी पिलियन सीट काफ़ी सही रहेगी और इसके अंदर ग्रैब रेल्स भी काफ़ी अच्छे दिख रहे हैं। बाइक की रियर प्रोफाइल काफ़ी स्लीक और काफ़ी स्पोर्टी डिज़ाइन वाली लग रही है और साइड प्रोफाइल भी बाइक की देखने में काफ़ी अच्छी स्पोर्टी लग रही है। एग्जॉस्ट सिस्टम भी इसका काफ़ी कॉम्पैक्ट है। इसमें ऑल एलईडी लाइट्स का सेटअप आने वाला है, यानी कि एलईडी इंडिकेटर्स आएंगे, एलईडी हेडलाइट आएगी, फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल आएगा जिसमें स्मार्टफोन कनेक्टिविटी वाले फीचर्स भी होंगे, turn by turn navigation system feature भी होगा जो इन्होंने एक्सट्रीम 200S के अंदर भी प्रोवाइड किया था। सो हीरो की एक्सट्रीम 200S market में उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाई क्योंकि उसके लुक्स, डिज़ाइन और स्टाइल उतने अच्छे नहीं थे और बाइक की परफॉर्मेंस भी उतनी अच्छी नहीं थी। लेकिन जो अपकमिंग करिज्मा है उसमें नया इंजन आने वाला है और हीरो ने बाइक के लुक्स को भी अपग्रेड कर दिया है। सो नो डाउट ये बाइक दिखने में तो काफ़ी अच्छी होने वाली है। बस हीरो से एक्सपेक्टेशंस यही है कि इस बाइक में 210 सीसी का लिक्विड कूल्ड इंजन ऑफर कर दे ताकि इसकी परफॉर्मेंस भी अच्छी हो सके। फ्रंट और रियर में बाइक में डिस्क ब्रेक है जिसके साथ में डुअल चैनल एबीएस आना चाहिए, लेकिन कॉस्ट कटिंग की वजह से हीरो इस बाइक में सिंगल चैनल एबीएस भी ऑफर कर सकती है। लेकिन अगर बाइक की परफॉर्मेंस अच्छी होने वाली है, 25 पीएस के आसपास की अगर इसकी पावर होगी तो फिर तो यार इसमें डुअल चैनल एबीएस होना ही चाहिए। टायर्स बाइक के काफ़ी अच्छे दिख रहे हैं। फ्रंट में 100 सेक्शन का टायर है और रियर में 140 सेक्शन का टायर है। काफ़ी अच्छे सुपर वाइट ट्यूबलेस टायर्स आने वाले हैं बाइक में और काफ़ी अच्छा स्पोर्टी डिज़ाइन लग रहा है बाइक का। आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताओ कि आपको इस बाइक के लुक्स, डिज़ाइन और स्टाइल कैसे लग रहे हैं और हीरो से आपकी क्या एक्सपेक्टेशंस हैं।
ब्लैक कलर के बाइक के अंदर अलॉय व्हील्स हैं और बाइक में रेड और ब्लैक ड्यूअल टोन टाइप की कलर कॉम्बिनेशन है। साइड प्रोफाइल पर रेड कलर है, फ्यूल टैंक के ऊपर ब्लैक और रेड ड्यूअल टोन टाइप की कलर कॉम्बिनेशन है और बाइक की रियर प्रोफाइल पे भी रेड कलर दिया गया है। सो हीरो की अपकमिंग करिश्मा मार्केट में तभी सक्सेसफुल हो पाएगी जब इसके अंदर परफॉर्मेंस अच्छी होगी और इसका डिजाइन अच्छे होंगे। सो नो डाउट डिजाइन तो बाइक का अच्छा दिख रहा है, बस इसके अंदर इंजन अच्छा आ जाए। सो हीरो ने अपनी करिश्मा को अभी रिवील तो कर ही दिया है। सो ये बाइक मार्केट में जल्दी ही आने वाली है, यानी कि आने वाले एक या दो महीने में हीरो इस बाइक को ऑफिशियली लॉन्च कर देगी। कल हीरो ने एक्सपल्स 204 के न्यू मॉडल को लॉन्च किया है और प्राइस के बारे में बात करें तो यार इस बाइक का एक्स शोरूम प्राइस एक लाख पचास हज़ार रुपये के आसपास होगा और ये मार्केट में R one five V four, R one five M, Bajaj की पल्सर आर एस टू हंड्रेड के साथ कम्पीट करेगी। सो ये थी सारी डिटेल्स अपकमिंग करिश्मा के बारे में। आपको ये बाइक कैसे लगी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then ride safe, drive safe.